हेलो एवरीवन, CTET 2022 के आरएम सीरीज में आप सभी का फिर से स्वागत है। आज के लेक्चर में हम देखेंगे DIAGNOSTIC AND REMEDIAL TEACHING क्या होता है। इससे पहले हम ये देखें कि DIAGNOSTIC AND REMEDIAL TEACHING क्या होता है। हमारे लिए आज बहुत जरूरी है जानना कि हमने लास्ट लेक्चर में क्या सीखा था। उसमें हमने जाना था एरर एनालिसिस। अगर आपने एरर एनालिसिस का वीडियो नहीं देखा है तो इसे जरूर देखिएगा, क्योंकि एरर एनालिसिस इंटीग्रल पार्ट है DIAGNOSTIC AND REMEDIAL TEACHING का। जब हम डायग्नोस करते हैं तो उसमें एरर एनालाइज करने का एक पार्ट आता है, तो ज़रूरी है कि आप जब डायग्नोस्टिक के बारे में जानें तो एरर एनालिसिस के बारे में ज़रूर पढ़िएगा। और आज का हमारा जो कंसेप्ट मैं बता चुकी हूँ क्या है, वो है REMEDIAL TEACHING। बहुत इंपॉर्टेंट है, दोनों पेपर में, पेपर वन पेपर टू में ज़रूर पूछा जाता है। बहुत ईजी क्वेश्चंस होते हैं, ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं होते हैं। और इसके पहले के जितने टॉपिक्स है सारे कवर कर लिए गए हैं। इन्हें देखने के लिए आपको जाना होगा CTET 2022 maths paper one and paper two की प्लेलिस्ट में, जहां आपको सारे लेक्चर सीक्वेंस में मिलेंगे। इन लेक्चर्स को देखकर आप सीटेट की बेस्ट प्रिपरेशन कर सकते हैं। तो आज का जो टॉपिक है वो हमारे पिछले कुछ टॉपिक से रिलेटेड है, इंटीग्रेटेड है, जिसमें हमने पढ़ा था क्या क्या पढ़ चुके हैं अभी हम। एक हम पढ़ चुके हैं कंटिन्यूस इवैल्यूएशन के बारे में, हमने फॉर्मेटिव के बारे में पढ़ा, हमने ऑब्जर्वेशन के बारे में पढ़ा, हमने काफ़ी टूल्स एंड टेक्निक्स भी ऐसे डिस्कस कर रहे हैं जिनका यूज इन फॉर्मल असेसमेंट में होता है। इसी के साथ हमने एरर एनालिसिस के बारे में पढ़ा था। हमने इसमें क्या चीज़ पढ़ी थी, एक चीज़ कॉमन थी, वो थी बच्चों की लर्निंग में इम्प्रूवमेंट लाना। चाहे हम कंटिन्यूस इवैल्यूएशन की बात करें, फॉर्मेटिव असेसमेंट की या टूल्स एंड टेक्निक्स का यूज़ देखें, हम कुछ भी देखें, तब में एक चीज़ कॉमन आ रही है, वो है कि बच्चों की जो लर्निंग डिफिकल्टीज है, गैप्स हैं, उन्हें आइडेंटिफाई करना, उन्हें इम्प्रूव करना। तो ये जो काम है इम्प्रूवमेंट करने का, वो होता ही DIAGNOSE AND REMEDIAL TEACHING से है। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं डायग्नोस का क्या मीनिंग होता है, रेमेडी का क्या मीनिंग होता है, किस तरीके से इसको यूज़ किया जाता है। तो डायग्नोस का मीनिंग क्या होता है, जैसे एक डॉक्टर किसी प्रॉब्लम को डायग्नोज करता है तो क्या करते हैं, वो कुछ टेस्ट वगैरह कंडक्ट करते हैं ताकि पता चल सके कि प्रॉब्लम कहाँ है। फिर उसी के अकॉर्डिंग वो देते हैं रेमेडी, यानी कि दवाई, उपचार। और सेम चीज़ लर्निंग में होती है। जब हम ये देखने की कोशिश करते हैं कि किस एरिया में बच्चे को मिस्टेक्स कर रहा है, एरर कर रहा है, कहाँ उसको प्रॉब्लम आ रही है, उसे हम जब आइडेंटिफाई करते हैं वो कहलाता है डायग्नोस। और उसी के बेसिस पे फिर हम उन्हें देते हैं रेमेडी, यानी कि रेमेडियल क्लासेस। तो जब हम बच्चों की लर्निंग गैप्स को आइडेंटिफाई कर लेते हैं, उसके बाद जब हम उन्हें रेमेडी देते हैं, वो रेमेडियल क्लासेस, REMEDIAL TEACHING कहलाता है। तो सबसे पहले हम ये देखते हैं कि कहाँ पे बच्चे को प्रॉब्लम है, उस चीज़ को पिन पॉइंट करना जिस पे उसे काम करने की ज़रूरत है। फिर उसके बेसिस पे हम उसका जो इम्प्रूवमेंट देते हैं वो होता है रेमेडी। तो ये होता है डायग्नोस एंड रेमेडी, जिसमें हम डायग्नोस एंड टीचिंग क्या होता है उसके बारे में हम देख लेते हैं कि टीचिंग करते वक्त, पढ़ाते वक्त क्या डायग्नोस किया जाता है। उसमें हम दो चीज़ें डायग्नोस करते हैं। सबसे पहले हम ये देखते हैं कि जो ऑब्जेक्टिव्स हमने सेट किए, क्या वो ऑब्जेक्टिव्स अचीव हुए या नहीं। अगर नहीं हुए तो किस कारण वो ऑब्जेक्टिव्स अचीव नहीं हुए, उसके बारे में हम यहाँ पे देखने की कोशिश करते हैं। ये हो गया डायग्नोस इन टीचिंग। जैसे कि एक एग्जाम्पल ले लेते हैं, अगर हम कहते हैं कि एक यूनिट खत्म होने के बाद बच्चा एडिशन के क्वेश्चन कर पाएगा, वो हो गया ऑब्जेक्टिव। अगर बच्चा नहीं कर पाता है तो क्या रीज़न है, उसे हम यहाँ देखने की कोशिश करते हैं, जिसके लिए हम कंडक्ट करते हैं एक टेस्ट।
जिसे हम कहते हैं DIAGNOSTIC TEST, जिसमें हम बेसिकली ये देखने की कोशिश करते हैं कि लर्निंग गैप्स कहाँ हैं, कहाँ पे बच्चे को दिक्कत आ रही है क्वेश्चन सॉल्व करने में, प्रॉब्लम को सॉल्व करने में, कंसेप्ट को करने में। ये होता है कि इनफॉर्मल टेस्ट, क्योंकि इसके बेसिस पे बच्चों के नंबर नहीं लगाए जाते। इसका जो पर्पस होता है वो बच्चों की अंडरस्टैंडिंग गैप्स को आइडेंटिफाई करना होता है, जिसमें बेसिकली हम क्या चीज़ आइडेंटिफाई करते हैं उसमें हम ये देखते हैं कि कौन से स्टूडेंट्स हैं जिन्हें हेल्प की ज़रूरत है। अगर कोई ऐसा स्टूडेंट है जो अक्सर गलती कर रहा है, ज़्यादातर गलती कर रहा है, उसे हेल्प की ज़रूरत है। फिर हम ये देखते हैं कि एरर्स कहाँ पर है, किस स्टेप में बच्चा एरर कर रहा है, वो एरर क्यों हो रहा है, और इसी चीज़ को चेक करने के लिए हम करते हैं एरर एनालिसिस, जिसके बारे में हमने लास्ट लेक्चर में पढ़ा था कि एरर एनालिसिस क्या होता है, किस तरीके का होता है, कितने तरीके का होता है, क्यों होता है। इसलिए मैंने कहा था एरर एनालिसिस जो है वो DIAGNOSTIC and REMEDIAL TEACHING का एक इंटीग्रल पार्ट है, तो इसे ज़रूर देखिएगा जब आप डायग्नोस एंड REMEDIAL TEACHING के बारे में पढ़ेंगे। तो जब हम एरर एनालाइज कर लेते हैं, कहाँ पे दिक्कत है, किस तरीके की दिक्कत है, क्यों बच्चा वो एरर कर रहा है, जब हम इन्हें एनालाइज कर लेते हैं फिर हम उन्हें देते हैं REMEDIAL TEACHING। REMEDIAL TEACHING में बेसिकली हम उनकी लर्निंग डिफिकल्टीज को ओवरकम करने और उनको लर्निंग को इम्प्रूव करने में हेल्प करते हैं। बच्चों की लर्निंग डिफिकल्टीज को ओवरकम करवाने के लिए टीचर्स ऐसे प्रोसीजर करती है, ऐसे टीचिंग करती है, इस तरीके से पढ़ाती है कि बच्चा जो गलतियां पास्ट में कर रहा था उन्हें वो खत्म कर सके और फ्यूचर में आने वाली गलतियों से वो रुक सके, बच सके, मतलब वो एरर वो दोबारा ना करे। जब बच्चा इन REMEDIAL TEACHING में इन्वॉल्व होता है तो वो खुद अपनी प्रॉब्लम्स को आइडेंटिफाई करते हैं, डिटेक्ट करते हैं, समझते हैं और उनको करेक्ट करते हैं। तो REMEDIAL TEACHING में बेसिकली बच्चों की जो एरर्स होते हैं उन्हें आइडेंटिफाई करके रेक्टिफाई करवाया जाता है। ये होता है REMEDIAL TEACHING। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है क्योंकि हर बार इसका क्वेश्चन कोई ना कोई आता है पेपर में। किस तरीके का क्वेश्चन आता है उसे देखने के लिए आपको जाना होगा हमारी ऑफिशियल वेबसाइट जो है W W W dot Delhibytes dot in, जहां आपको कोर्स एंड मॉक टेस्ट दोनों देखने को मिलेंगे। किस तरह के क्वेश्चंस आते हैं इन्हें देखने के लिए आपको करना होगा स्क्रॉल डाउन, जहां पे आपको दो CTET के मॉक देखने को मिलेंगे। एक है फुल फ्लेज मॉक जिसमें डेढ़ सौ नंबर के डेढ़ सौ क्वेश्चन होंगे। दूसरा है टॉपिक वाइज मॉक जिसमें हर इंपॉर्टेंट टॉपिक पे किस तरह के क्वेश्चन आए ये देखने को मिलेंगे। मेरा सजेशन रहेगा कि पहले टॉपिक वाइज मॉक करिए, फिर फुल फ्लेज मॉक करिए, ताकि टाइम मैनेजमेंट की स्किल्स भी आप में डेवलप हो सके। एक बार हम फुल फ्लेज इसका प्रोसीजर देख लेते हैं कि किस तरीके से REMEDIAL TEACHING दी जाती है। सबसे पहले होता है टेस्ट, DIAGNOSTIC TEST, जिसमें हम बच्चों के एरर्स को करते हैं एनालाइज, फिर उसी के अकॉर्डिंग रेमेडियल क्लासेस प्लान करते हैं, कब देनी है, कैसे देनी है, कितनी देनी है, क्या पढ़ाना है, ये सब प्लान आउट किया जाता है। फिर REMEDIAL TEACHING कंडक्ट की जाती है। जब REMEDIAL TEACHING कंडक्ट करने के बाद वो पूरा बच्चा समझ लेता है कहाँ पे एरर थे, किस तरीके से उन्हें सॉल्व करना है, फिर दोबारा से उनकी लर्निंग को एसेस किया जाता है ये देखने के लिए क्या REMEDIAL TEACHING पर्पसफुल रही या नहीं, जो बच्चा एरर कर रहा था वो ठीक हुए या नहीं, उन्हें देखने के लिए दोबारा से बच्चे के लर्निंग को एसेस किया जाता है। ये पूरा होता है REMEDIAL TEACHING का प्रोसेस। और इसके कुछ नेचर्स भी है बहुत इंपॉर्टेंट है, जैसे कि ये है इंडिविजुअलाइज्ड नेचर, यानी हर एक बच्चे पे यहाँ पे ध्यान दिया जाता है। बच्चे का जिस तरीके का एरर है उसके अकॉर्डिंग उसे उसी तरीके से पढ़ाया जाता है। यहाँ पे बच्चे का और इंटरेस्टिंग एक्सपीरियंसेस दिए जाते हैं, मतलब जो बच्चा क्लास में पढ़ चुका है वो तो पढ़ चुका है, वो फ्रूटफुल नहीं रहा इसलिए तो बच्चा एरर कर रहा है, तो उनके साथ और इंटरेस्टिंग और अल्टरनेट लर्निंग एक्सपीरियंस यहाँ बच्चे को दिए जाते हैं ताकि जो गलती बच्चा कर रहा था वो ना हो। फिर बच्चों की लर्निंग स्टाइल को ध्यान में रख के बच्चों को पढ़ाया जाता है। इंटेंसिव मटेरियल यहाँ यूज़ किया जाता है, मतलब एक्स्ट्रा मटेरियल दिया जाता है बच्चों को, एक्स्ट्रा चीज़ें यूज़ की जाती है ताकि उनकी लर्निंग इंप्रूव हो सके और स्टेप वाइज यहाँ पे आगे बढ़ा जाता है। जिस क्वेश्चन में बच्चा गलती कर रहा था वो गलती दोबारा ना हो, वो पूरा स्टेप उसे दोबारा करवाया जाता है। ये होते हैं REMEDIAL TEACHING के नेचर और इसमें किस तरह के क्वेश्चंस आते हैं वो हम देख लेते हैं। जैसे कि एक टीचर हमें पता है फ्रेंड, फिलोसोफर, गाइड तीनों होते हैं स्टूडेंट्स के लिए, तो वो हर तरीके के लर्निंग एस्पेक्ट को ध्यान में रख के बच्चे को इवेल्युएट करता है। तो जब बच्चे की डिफिशियंसीज यानी कमियां और जो उनकी खामियां होती है उसको आइडेंटिफाई करके बच्चों को हम जब इवेल्युएट करते हैं तो कौन सा इवेल्युएशन होता है वो समेटिव, डायग्नोस्टिक, फॉर्मेटिव या असर्टिव। अभी हमने पढ़ा ही है कि जब बच्चों की कमियों को, डिफिकल्टीज को, डेफिशिएंसीज को जब हम इम्प्रूव करने के लिए टेस्ट वगैरह कंडक्ट करते हैं तो क्या कहलाता है वो DIAGNOSTIC TEST। इसी तरीके से नेक्स्ट क्वेश्चन है जिसमें हमें बताना है कि REMEDIAL TEACHING का पर्पस नहीं है। ध्यान रखना, क्वेश्चन ध्यान से पढ़ना, दोनों तरीके से क्वेश्चन आया हुआ है। REMEDIAL TEACHING का पर्पस है, REMEDIAL TEACHING का पर्पस नहीं है। तो पहला ऑप्शन कहता है इनइफेक्टिव हैबिट को एलिमिनेट करना, जो कंसेप्ट बच्चे ने नए नहीं पढ़े हैं उन्हें दोबारा से पढ़ाना, बच्चों को ड्रिल एंड प्रैक्टिस के जरिए पढ़ाना, या फिर बच्चों के इंटरेस्ट को रेज करना, उनको रुचि बढ़ाना। देखिए यहाँ पे हमें REMEDIAL TEACHING का पर्पस नहीं है वो बताना, तो इंटरेस्ट बच्चे का क्रिएट किया जाता है REMEDIAL TEACHING में, हमने पढ़ा है। बच्चे ने जो कंसेप्ट नहीं पढ़े वो दोबारा से पढ़ाए जाते हैं। इनइफेक्टिव हैबिट यानी जिन हैबिट से कारण बच्चा एरर करा उन्हें एलिमिनेट करना, ये तीनों तो पर्पस है ही REMEDIAL TEACHING के। तो जो पर्पस नहीं है वो है कि ड्रिल एंड प्रैक्टिस के जरिए उन्हें पढ़ाना, यानी कि एक ही चीज़ को कंसेप्ट समझाने के बजाय उनसे प्रैक्टिस करवाना, ये REMEDIAL TEACHING का पर्पस नहीं होता। इसी तरीके से नेक्स्ट क्वेश्चन है जिसमें पूछा गया है कि DIAGNOSTIC TEST का क्या पर्पस रहता है। पेरेंट्स को फीडबैक देना, स्टूडेंट्स की रिपोर्ट कार्ड बनाना, या सबमिटिव असेसमेंट में क्वेश्चन पेपर बनाना, या बच्चों के लर्निंग गैप्स को जानना। इजी है, अभी हमने पढ़ा भी है, बच्चों के लर्निंग गैप्स को जानना ही DIAGNOSTIC TEST का पर्पस होता है। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसके क्वेश्चंस हर पेपर में आते हैं तो ज़रूर करिएगा। बहुत ईजी भी है, कंसेप्ट की क्लैरिटी रखना यहाँ पे ज़्यादा ज़रूरी है। कंसेप्ट की क्लैरिटी के साथ किस तरह के क्वेश्चंस आते हैं वो वेबसाइट पे प्रैक्टिस करिए, एनालाइज करिए, ताकि क्वेश्चंस पे कमांड आपकी बनती रहे। अभी तक के लिए इतना ही। इन सभी सोशल मीडिया के हैंडल्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। Thank you, have a nice day, stay blessed, stay tuned. Comment करना ना भूलें, सब्सक्राइब करना ना भूलें।